हेलो दोस्तों, मैं हूं gaurav एंड इस वीडियो के अंदर अपन बात करने वाले हैं कि आप Terraform कैसे इंस्टॉल कर सकते हो लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर, राइट। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको Terraform डाउनलोड करना है एंड जो डाउनलोड करना है वो क्या लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम के लिए चाहिए आपको, जो बाइनरी चाहिए वो, और 64 बिट का आपका लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम है, राइट। तो मैं जो इस वीडियो के अंदर यूज़ कर रहा हूँ, मैं काली लिनक्स यूज़ कर रहा हूँ। आप कोई दूसरा ऑपरेटिंग सिस्टम भी यूज़ कर सकते हो, प्रोसेस सेम होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हो Terraform डाउनलोड हो चुका है। मैं डाउनलोड्स के अंदर जाता हूँ, L S C D downloads and यहाँ पे आप देखिए, राइट, Terraform आपको जिप फॉर्मेट में मिल गया, राइट। तो अनजिप कर लेते हैं इसको, अनजिप Terraform, ठीक है। एंड उसके बाद में आप एल एस कमांड चलाओगे तो आपको देखो यहाँ पे ये बाइनरी मिल गई, right. L S hyphen L करके दिखाऊं तो आप देख सकते हो इसको एग्जीक्यूट परमिशन है, राइट। अभी डॉट स्लैश Terraform कमांड अगर मैं चलाता हूँ Terraform हाइफन हाइफन हेल्प, तो यहाँ पे Terraform चल रहा है, बट यहाँ पे भी सेम इशू है। सी डी स्लैश टेम्प में गया मैं एंड यहाँ पे मैं Terraform कमांड चलाता हूँ तो आप देखिए यहाँ पे Terraform कमांड नॉट फाउंड आ रहा है, राइट। तो ये क्यों आ रहा है? ये इसलिए आ रहा है कि अपन ने वापस वही पाथ सेट नहीं किया। तो लिनक्स के अंदर अगर कोई भी कमांड चलती है या रन होती है तो वो कैसे होती है, लाइक आपने एक कमांड चलाई टच, राइट। तो टच कमांड क्या करती है कि ये जो टच कमांड है इसकी भी एक बाइनरी होगी। बाइनरी कौन सी लोकेशन पे रखी हुई है, तो ई को डॉलर साइन पाथ, राइट। तो ये इतनी सारी लोकेशन है, इनमें से किसी एक लोकेशन पे टच कमांड की बाइनरी रखी होती है और वो एग्जीक्यूट हो जाती है, राइट। तो लाइक अभी कहाँ पे है टच कमांड की बाइनरी, अपने को वो देखनी होगी, तो अपन कैसे देखेंगे, विच टच कमांड से। तो ये बता रहा है कि भाई ये जो टच कमांड है इसकी बाइनरी ये है, यूज़र, यूज़र के अंदर बिन और वहाँ पे टच नाम से है, राइट। तो आप यहाँ पे ये देखिए यूज़र, यूज़र के अंदर बिन, राइट, ये पाथ सेट है। तो सिंपली ये जो पाथ है इसका आउटपुट ये क्या एक्सप्लेन कर रहा है कि कोई भी कमांड एग्जीक्यूट होएगी तो सबसे पहले यहाँ पे आपको ध्यान रखना है कि कोलन से सेपरेटेड है, तो सबसे पहले बाइनरी जो है वो इस लोकेशन पे सर्च होएगी, इस लोकेशन पे नहीं मिली तो इस लोकेशन पे सर्च होएगी, इस लोकेशन पे नहीं मिली तो इस लोकेशन पे, एंड सो ऑन, राइट। तो अब आपको कमांड कौन सी चलानी है, Terraform, राइट। तो Terraform की बाइनरी अपने पास है, तो अपने पास अब दो मेथड आते हैं, राइट। पहला मेथड तो ऐसा कि जो पाथ वेरिएबल है इसको ही एक्सटेंड कर दो, लाइक ऐसे E X export path equal to dollar sign path colon P W D, right. तो क्या हुआ, अभी देखो path variable dollar sign path, तो यहाँ पे आपने ये लोकेशन ऐड कर दिया और Terraform की बाइनरी यहीं पे है, राइट। तो अभी आप Terraform कमांड चलाओगे तो देखो चल गई, राइट। अभी टेम्प में जाके दिखा देता हूँ, राइट। अभी आप किसी भी लोकेशन पे जाके चलाओ ये चल जाएगी, राइट। या फिर आप क्या कर सकते हो दूसरा, और जो मेरे को थोड़ा अच्छा लगता है वो क्या लगता है, लाइक मैं एक नए टर्मिनल पे आता हूँ। अब नए टर्मिनल पे अपन ने जो पाथ की वैल्यू सेट की थी वो पाथ की वैल्यू यहाँ पे नहीं है, राइट। यहाँ पे यूज़र बिन खाली नहीं है, तो सी डी स्लैश टेम्प पे जाओगे और अभी आप यहाँ पे टेराफॉर्म कमांड चलाओगे तो ये नहीं चलेगी, राइट। तो आपको क्या करना है, जब भी यूज़र लॉगिन हो तो ये पाथ का वेरिएबल सेट हो जाना चाहिए, आपको ऐसा कुछ करना पड़ेगा, राइट। उसके लिए अलग-अलग मेथड है, बट अपन उस पर ना जाके क्या कर सकते हैं, अपन इको डॉलर साइन पाथ, तो यूज़र लोकल एस बिन और यूज़र लोकल बिन, राइट, ये एक लोकेशन है, यहीं पे अपन टेराफॉर्म की बाइनरी को डाल देते हैं, राइट। तो कैसे, सी डी डाउनलोड एंड ये जो बाइनरी है टेराफॉर्म की, इसको इस लोकेशन पे डाल सकते हैं अपन, राइट। इनमें से किसी भी लोकेशन पे आप डाल सकते हो। तो सूडो सी पी टेराफॉर्म, इसको कहाँ डालना है, यूज़र लोकल बिन के अंदर, ठीक है। पासवर्ड डालना है एंड अभी क्या, अभी देखो टेराफॉर्म को आपने यूज़र लोकल बिन पे डाल दिया, right, echo dollar sign path, और टेरा ये यूज़र लोकल बिन जो है ये आपका पाथ के अंदर सेट है। तो अब आप जब भी टेराफॉर्म कमांड चलाओगे तो ये चल जाएगी, राइट। तो ऐसे आप सिंपली टेराफॉर्म इंस्टॉल कर सकते हो। एंड वापस वही दो, वापस वही चीज़ जो मैं यहाँ भी बताना चाहूँगा आप लोगों को, टेक्स्ट एडिटर का सेम वही टेक्स्ट एडिटर मैं यहाँ यूज़ करने वाला हूँ, राइट। एंड उसके बाद में आपको यहाँ जाना है, क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको सर्च करना है टेराफॉर्म, राइट। तो यहाँ पे आपको वही हाशिकॉर्प का टेराफॉर्म प्लगइन मिला है एंड दूसरा आप माइक्रोसॉफ्ट का, ये दो प्लगइन आप इंस्टॉल कर सकते हो एंड यूज़ कर सकते हो। मैं हाशिकॉर्प वाला इंस्टॉल कर रहा हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, राइट। केवल ये प्लगइन इंस्टॉल हो जाएगा एंड कुछ भी होगा नहीं, अपन टेराफॉर्म फाइल लिखेंगे तो देखने वाले हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।